sunil shetty को अन्ना सब कहते हैं और अब फाइनली अन्ना का किरदार ऑन स्क्रीन निभाने के लिए रेडी है sunil shetty. sunil shetty ने अनाउंस किया अपना ओटीटी डेब्यू। उनकी सीरीज आने वाली है Dharavi Bank. इस सीरीज में sunil shetty की जो पहली झलक दिखाई गई है उसमें साफ देखा जा सकता है कि sunil shetty अन्ना का ही किरदार कर रहे हैं। शर्ट पहनी है, लुंगी पहनी है और जिस तरीके से वो लोगों को ग्रीट करते हैं उसे साफ पता चलता है कि वो इस सीरीज में एक बाहुबली का किरदार निभाने वाले हैं। थलाइवी लग रहे हैं sunil shetty अपनी इस डेब्यू सीरीज में। sunil shetty लंबे समय बाद एक दमदार किरदार में नजर आएंगे। वैसे sunil shetty ने अब फिल्में करना बहुत कम कर दिया है, जहां उनके कंटेम्प्रेरी या उनके कॉम्पिटिटर्स आज भी फिल्में कर रहे हैं। बात करें akshay kumar की तो वो साल की पाँच छः फिल्में कर रहे हैं। वहीं sunil shetty ने अपने आप को बहुत ही लिमिटेड कर दिया है और बहुत कम और सिलेक्टेड रोल्स करते हैं और जब भी आते हैं तो खबर बनती है। ये रोल देखते ही एक बार फिर से लगा है कि फाइनली sunil shetty को वो रोल मिला है जिसके लिए वो जाने जाते हैं। sunil shetty के अगेंस्ट इस film में हमें vivek oberoi नजर आने वाले हैं। वो एक पुलिस ऑफिसर का किरदार निभाएंगे और इन दोनों की खींचतान के बीच की ही कहानी है Dharavi Bank. बॉलीवुड फिल्मों में धारावी की कई कहानियां कही गई है और उसी में से ये एक कहानी है कि आखिर धारावी की इस दुनिया में, इन गलियों में क्या छिपा है। दुनिया के सबसे बड़े स्लम पर आ रही इस कहानी का हर किसी को इंतजार है। mx player पर यह सीरीज आने वाली है। सीरीज की रिलीज डेट जल्द ही अनाउंस की जाएगी।